नमस्कार दोस्तों, mausam vibhag की अभी अभी की सबसे बड़ी खबर गुजरात में भयंकर तबाही को लेकर आ रही है। गुजरात में लगातार कुदरत का कहर बरप रहा है। यहाँ पर लगातार भारी बारिश, बाढ़, भूस्खलन, आकाशीय बिजली और दोस्तों इसी बीच गुजरात को एक और प्राकृतिक आपदा ने घेर लिया है। साथियों बता दें, गुजरात में भूकंप के झटके भी महसूस करने को मिले हैं। रिएक्टर स्केल पर इस भूकंप की तीव्रता 3.2 रही। वहीं किसी तरह के जान माल की नुकसान की खबर नहीं आई है। बता दें कि इस समय गुजरात में भारी बारिश के कारण बाढ़ जैसी समस्या भी बनी हुई है। जानकारी के अनुसार ये भूकंप दोस्तों एपिसेंटर सरदार सरोवर नर्मदा बांध से 30 किलोमीटर दूर डेडियापाड़ा के पास था। गुजरात के नवसारी में बाढ़ का विकराल रूप देखने को मिला है। नवसारी में नदी का उफान सब कुछ अपने आगोश में समा लेने के लिए बेताब नजर आ रहा है। नदी पर बने पुल के ऊपर से पानी गुजर रहा है। वहीं दोस्तों सड़कें भी जलमग्न हो गई हैं। दिन में ही नहीं रात में भी ताबड़तोड़ बरसात हो रही है। वहीं दोस्तों बता दें कि अचानक नदी में तेज उफान आ गया है। नदी की लहरें समंदर की लहरों में बदल गई हैं। नदियों के उफान का असर रिहायशी इलाकों में पड़ने लगा है। रिहायशी इलाके पूरी तरह पानी में डूब गए हैं। घरों की निचली मंजिल पानी में समा गई है। लोग अपने घरों में कैद हो गए हैं। नवसारी में बाढ़ के हालात को देखते हुए स्कूल और कॉलेजों में छुट्टियां कर दी गई है। दोस्तों यह हाल गुजरात का ही नहीं, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र का भी यही हाल है। यहाँ पर भी कुछ इलाकों में दोस्तों बाढ़ के हालात हुए पड़े हैं। दोस्तों जिला कलेक्टरों के द्वारा बाढ़ की स्थिति को देखते हुए स्कूलों को भी छुट्टी कर दी गई है। जैसे कि गुजरात में दोस्तों कॉलेज और स्कूलों की छुट्टियां कर दी गई हैं। साथियों अगले 24 से 48 घंटों में दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में भी झमाझम बारिश देखने को मिलेगी। मौसम से जुड़ी प्रत्येक राज्य की अपडेट पाने के लिए चैनल अभी ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक मौसम की अपडेट पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।